RD SHARMA solution देख रहे हैं, क्लास 11th है, CHAPTER 23, The Straight Lines exercise है 23.15। पहला सवाल है, find the distance of a point 4, 5 from the straight line 3x minus 5y plus 7 equal 0। अब जितने भी सवाल इसमें आने वाले हैं मोस्टली उसमें फॉर्मूला जो यूज होगा उसको जरा देखिएगा कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई एक पॉइंट है यहाँ पर और आप उसका डिस्टेंस किसी स्ट्रेट लाइन से निकालना चाहते हैं तो वो डिस्टेंस होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ये पॉइंट अगर आपका x1 y1 है और इस लाइन की इक्वेशन आपकी ax plus by plus c बराबर जीरो है, तो हम क्या करते हैं, इस x1 y1 को यहाँ रखते हैं, x की जगह ax1 हो जाएगा, फिर by1 हो जाएगा और c, और उसके बाद जो a, जो x और y का कोएफिशिएंट है इसका हम करते हैं स्क्वायर, यानी a square plus b square, और ये होता है मॉड। मॉड क्यों होता है? क्योंकि डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव में नहीं हो सकता, डिस्टेंस का डायरेक्शन हो सकता है, आप इस तरफ से देख रहे हैं या इस तरफ से देख रहे हैं, इसलिए मॉड्यूलस है। तो जो भी साइन आए आप उसको पॉजिटिव करेंगे, इस तरीके से इसको देखेंगे। तो यहां पर पहली इक्वेशन आपके पास है पहले सवाल में three x minus five y plus seven equal zero. इसमें ए दिया है, ए आपका 3 हो गया, बी आपका माइनस फाइव हो गया और सी आपका 7 हो गया। तो जैसे मैंने फॉर्मूला बताया था, यहाँ ए अब एक्स वन वाई वन यानी अब फोर फाइव से डिस्टेंस करना है तो फोर फाइव से करना है, और इक्वेशन आपकी क्या हो गई, ए एक्स यानी three x minus five y plus seven बराबर जीरो। तो 3 5 और 7 तो यही रहेगा, एक्स और वाई की जगह आप 4 और 5 रखेंगे जैसे यहां रखा गया है। इसके अलावा ए और बी का आप अंडर रूट लेंगे, स्क्वायर लेंगे, स्क्वायर करके ऐड करेंगे तो 3 स्क्वायर और माइनस फाइव का स्क्वायर किया अंडर रूट में, तो ये आप, आपका six by under root thirty four आ गया। ये क्वेश्चन नंबर 2 है, If the length of the perpendicular from the point 1 1 to the line ax minus by plus c equals 0 be unity, unity का मतलब होता है 1, show that 1 by c plus 1 by a minus 1 by b equals c by 2ab। अब पहले तो हम यहां से इसका डिस्टेंस निकालेंगे। अब जैसे मैंने आपको बताया था बिल्कुल वैसे ही करेंगे। Ax minus by plus c है तो x और y की जगह हम रखेंगे 1 1, तो क्या बन गया, a x की जगह 1 रखा मैंने, माइनस b y की जगह 1 रखा, c, अब under root a square plus b square. ये जो डिस्टेंस है ये आपको बताया गया है कि ये 1 है, ध्यान रखिएगा कि ये मॉड लेना पड़ेगा आपको, तो मॉड है 1 हमने लिया। तो अब हमारा a minus b plus c plus c, अब इसको इधर ले जाते हैं, under root a square plus b square.
अब दोनों जगह स्क्वायर कर देते हैं तो यह होगा a minus b plus c का होल स्क्वायर बराबर a square plus b square. अब इसका स्क्वायर मैं बता देता हूं, इसको आपको स्क्वायर करना है, पहले इन दोनों को एक मान लीजिए, फिर इसको एक मान लीजिए, a प्लस बी का होल स्क्वायर करिए, फिर उसके बाद ये इसका स्क्वायर बनेगा, उसको अलग से कर लीजिएगा। तो फाइनल आपका आने वाला है a square plus b square plus c square minus two a b minus two a c minus two b c, और फिर इसके बाद यहाँ a square plus b square, तो ये तो कैंसिलेशन हो गया ए बी ए बी, फिर आपका बना c square minus two a b minus two a c minus two b c. अब आप सवाल में देख रहे हैं आपको कि जो टू है, जो क्वेश्चन में पूछा गया वो टू डिनोमिनेटर में है, तो आप क्या करेंगे, यहां पर आप पहले तो सी स्क्वायर को यहां ले आइए, तो सी स्क्वायर को हम यहां ले आए, या फिर ये कहें two a b two a c two b c को हम इधर ले आए, तो सी स्क्वायर बराबर हो गया two a b plus two b c plus two a c. अब टू सबसे कॉमन ले लीजिए और नीचे ले जाइए, टू ये हो गया। अब तीनों तीनों मतलब left hand side right hand side आप डिवाइड कर दीजिए ए बी सी से, तो आप ये टू अभी हटा देते हैं, अब ए बी सी से डिवाइड करिए और यहाँ भी ए बी सी से डिवाइड करिए, यहाँ भी ए बी सी से करेंगे तो क्या बनेगा, सी सी यहाँ से गया तो c by two two a b हो गया, यहाँ से a b a b one by c, यहाँ से ए बी ये बी सी बी सी यहाँ वन बाई ए हो गया, यहाँ से ए सी और ए सी तो one by b, one by a plus one by b. अच्छा यहाँ पर एक नेगेटिव है, ये जो है ना यहाँ पर ये टू ए सी को मैं कर देता हूँ नेगेटिव, ये हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर एक नेगेटिव आ जाएगा, one by c plus one by c minus one by b बराबर c by two a b, ऐसा आ जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर थ्री है, find the length of the perpendicular from the origin to the straight line joining the two points whose coordinates are a cos alpha a sin alpha, ये पहला कोऑर्डिनेट है, और a cos beta a cos beta और a sin beta आपका दूसरा कोऑर्डिनेट है। तो पहली चीज ये है कि हमको लेंथ ऑफ द परपेंडिकुलर निकालना है, लेकिन उससे पहले पहले हमें लाइन की इक्वेशन चाहिए होगी। लाइन की इक्वेशन हमें बनेगी तब हम ये वाला फॉर्मूला लगा पाएंगे जो मैंने आपको शुरुआत में बताया। तो पहले लाइन की इक्वेशन बनाएंगे, उसके बाद find the length of the perpendicular from the origin to the straight line. Origin मतलब हमको जीरो जीरो रखना है, कहने का मतलब ये है, क्योंकि ओरिजिन से हम जीरो जीरो, जैसे ये जीरो जीरो से इस पॉइंट से आप इस तरीके से एक लाइन का डिस्टेंस निकाल रहे हैं, और ये जो लाइन का डिस्टेंस है, दो जो कोऑर्डिनेट इसमें दिए हुए हैं वो आपको ये दिए हुए हैं, a cos alpha a sine alpha, a cos beta a sine beta. अब पहले मैं इसका इसको बता दूं कि लाइन की इक्वेशन होती है y माइनस वाई वन बराबर y two minus y one by x two minus x one और x माइनस एक्स वन। ये लाइन की इक्वेशन होती है जब हमें ये एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू दिया हो। तो हम क्या करेंगे, इसको हम इसको हम एक्स वन वाई वन मान लेते हैं। ये हमारा एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया। बहुत ध्यान से देखिएगा कि यही बता रहा हूं मैं आपको।
तो करने में समय निकल जाएगा, इसलिए यही बता देता हूँ। Y minus a sine alpha, ये x minus a cos alpha, हमने एक्स वन वाई वन ले लिया ये, है ना, y y minus y one यानी y minus a sine alpha और x माइनस एक्स वन यानी x minus a cos alpha. ऊपर आया आपका y two minus y one यानी कि a sine beta minus a sine alpha, यहां देख रहे हैं आप, और a cos beta minus a cos alpha यहां पर आ गया। यहां से इन दोनों से आप a कॉमन ले लेंगे, a कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से a हमने हटा दिया। Sine beta minus sine alpha और cos beta minus cos alpha का फॉर्मूला लगाएंगे। Sine beta minus sine alpha होता है two cos alpha plus beta by two या बीटा प्लस अल्फा, क्योंकि बीटा पहले है तो beta plus alpha by two और sine beta minus alpha by two. Cos beta minus cos alpha होता है two sine beta plus alpha by two sine alpha minus beta by two. ये हो गया एक चीज। अब ये आप कहेंगे कि यहां पर बीटा माइनस अल्फा क्यों नहीं है, क्योंकि यहां पर माइनस में आता है, इसको माइनस को हटा के हमने अंदर अंदर डाल दिया यहाँ पे, इसलिए इसको अल्फा माइनस बीटा कर दिया। फिर y माइनस साइन, ये यहां तक तो हो गया। अब इसमें आप देखें क्या बन रहा है, ये कॉस और ये टू टू तो कैंसिल हो गया, कॉस और साइन बन रहा है कॉट, ये हो गया कॉट, और यहां पर साइन और साइन हमने इसको कैंसिल कर दिया, तो थोड़ा नेगेटिव हमको यहां पर बाहर रखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया था नेगेटिव लेके अल्फा, नेगेटिव लेके ही हमने इसको अल्फा माइनस बीटा किया। अगर हम इसको बीटा माइनस अल्फा कर दें तो यहाँ नेगेटिव आना चाहिए, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो नेगेटिव एक साइन रह गया, two two cancel, cos beta और कॉस और साइन मिला के cot beta plus alpha by two. तो यहां तक पहुंच गए हम, यहां तक। अब थोड़ा सा इसको अगर और अगर हम इक्वेशन के तौर पे बनाना चाहें, इसी को ऐसे रहने देते हैं, अब तो हमारे पास कोई सोल्यूशन बन नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको y equals to m x plus c form में बनाएंगे, क्योंकि हम डिनोमिनेटर हमारे पास नहीं है कोई, तो आराम से कर सकते हैं। तो क्या करेंगे इसमें y minus a sine alpha और cot minus cot alpha plus beta by two और x minus a cos alpha. तो यहां पर x, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, मैं इसको बता देता हूं आपको ये कैसे आया, क्योंकि ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसी लाइन से चीज आगे बढ़ेगी, तो मैं आपको बता देता हूं ये कैसे आया। जैसे आपका ये है y minus a sine alpha बराबर minus cot alpha plus beta by two और x minus a cos alpha. तो y इक्वल्स, हम हम हमको इसको a x plus b y plus c form में रखना है, तो सबको यहां ले आएंगे, है ना। तो y minus a sine alpha, पहले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये क्या बनेगा minus cot alpha plus beta by two x, ये हो गया, और माइनस माइनस हो गया प्लस, ये हो गया a cos alpha cot alpha plus beta by two, ये हो गया ना। अब सबको इधर ले आइए, तो y हो गया, या फिर एक काम करिए, क्योंकि x यहाँ पर है या ये यहीं इधर ले आइए क्योंकि ये प्लस प्लस में आ जाएगा, तो ये बनेगा आपका x, मैं इसको इधर ले आ रहा हूँ, x cot alpha plus beta by two, ये तो हो गया, इसको हटा देते हैं। अब y वाला यहाँ आ गया, प्लस y कर देते हैं। अब कांस्टेंट टर्म देखिए, ये तो minus minus a cos alpha है, minus a sine alpha, minus a sine alpha है, और इसको यहां ले आ रहे हैं minus minus a cos alpha cot alpha plus beta by two. ये जो इक्वेशन बनी है बिल्कुल यही बनी है, ये वाली इक्वेशन है। अब हम क्या करेंगे कि जीरो जीरो से हमें डिस्टेंस लेना है। जैसे मैंने आपको बताया था जीरो जीरो से डिस्टेंस का मतलब यह है कि हमको x की जगह जीरो रखना है, y की जगह जीरो रखना है। तो हमको इस पे ध्यान नहीं देना है क्योंकि x की जगह जीरो आ जाएगा, y की जगह भी जीरो आ जाएगा, तो हमको केवल ये c देखना है, c, राइट। तब c को हम केवल c ऊपर आएगा, नीचे अंडर रूट इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर, किसका, वन का, ये वन है, वन का स्क्वायर और cot alpha plus beta by two का होल स्क्वायर, जो मैंने आपको बताया वो यहां पर है, minus a sine alpha minus a cos alpha cot alpha plus beta by two. Minus को भूल जाइए, माइनस बाहर आएगा क्योंकि वैसे भी मॉड से चला जाएगा। अब यहां पर बना a sine alpha a cos alpha cot beta by two, और अंडर रूट में आपका नीचे आएगा इसका कोएफिशिएंट और इसका कोएफिशिएंट वन है और cot alpha plus beta by two है, तो under root one plus cot square alpha alpha plus beta by two. अब इसका एक फॉर्मूला होता है one plus cot square theta होता है कोसेक स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह हम cosec square alpha plus beta by two लिख सकते हैं। अब cosec square alpha plus beta by two लिखते ही हमारा ये रूट चला जाएगा इससे, मतलब रूट और स्क्वायर खत्म हो जाएगा। तो ये बना क्या, a sine alpha plus a cos alpha cot alpha plus beta by two divided by cosec alpha plus beta by two, cosec alpha plus beta by two. तो मैं इसको यहां बताता हूं ये कैसे आया। ये आपका आया ए साइन अल्फा और नीचे आएगा cosec alpha, cosec alpha plus beta by two, और यहां आएगा plus a cos alpha cot alpha plus beta by two, और नीचे भी आपका cosec alpha cosec alpha plus beta by two, ये ध्यान रहेगा। इसको हम ले जा रहे हैं ऊपर, तो कोसेक, ये देखिए जब इसको ले जाएंगे तो ये बनेगा sine alpha plus beta by two, तो ये यहां पर हुआ है, ये आपका जो नीचे था कोसेक उसको sine alpha plus beta by two. यहां पर आप देखिएगा ये है a cos alpha cot alpha plus beta by two, नीचे है कोसेक, तो कोसेक ऊपर जाएगा तो बनेगा साइन, कॉस हो, कॉट होता है कॉस बाय साइन, तो साइन साइन कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब इसको ध्यान से देखिए, ये कॉट है, कॉट को मैं कॉट थीटा मान लेता हूं, तो कॉट थीटा ये हो गया कोसेक, कोसेक मतलब वन बाय साइन, ऊपर जाएगा तो साइन, साइन थीटा, कॉट होता है कॉस बाय साइन थीटा, ये होता है साइन, साइन साइन कैंसिल, केवल कॉस बचेगा तो cos alpha plus beta two beta by two आएगा, और ये कॉस अल्फा तो था ही यहाँ पर। अब दोनों से ए आप बाहर ले लीजिए, ये ए बाहर ले लीजिए क्योंकि ये भी कांस्टेंट है। चलिए इसको बाहर ले लिया। अब यहाँ पर क्या बना आपका sine sine alpha sine alpha plus beta by two और cos alpha cos alpha plus beta by two. अब इसमें देखिएगा ये जो चीज है साइन साइन और साइन यहां पर है और कॉस और कॉस है, ये किसका फॉर्मूला होता है, cos alpha plus beta by two minus minus alpha, ठीक ध्यान रहेगा इसका फॉर्मूला, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री आपको अच्छी तरीके से आनी चाहिए जो हम पहले देख चुके हैं। तो सीधा फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं, ये हो गया cos alpha plus beta by two minus alpha, right. अब इसमें क्या बना, a cos ये alpha plus beta by two, यहां पर बताता हूं, alpha plus beta by two minus alpha है, मैंने कहा alpha plus beta minus two alpha by two, तो ये कितना होगा beta minus alpha by two, तो ये beta minus alpha by two इसीलिए आया है। तो a cos beta minus alpha by two और a cos beta minus beta minus a cos a cos beta minus alpha by two, और इसको अगर हम यहाँ नेगेटिव बाहर ले लें क्योंकि तो मॉड चल रहा है, या मॉड चल रहा है, तो हम इसको बीटा माइनस अल्फा को अल्फा माइनस बीटा कर सकते हैं, क्योंकि कॉस माइनस थीटा वैसे ही प्लस कॉस थीटा होता है, तो यहाँ पर माइनस की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, cos minus theta is plus cos theta, तो बीटा माइनस अल्फा करें चाहे अल्फा माइनस बीटा करें एक ही बात है। तो क्या आ जाएगा a cos alpha minus beta by two, ये इसका रिक्वायर्ड डिस्टेंस हो गया। ये है क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें कहा गया है show that the perpendiculars show that the perpendiculars let fall from any point of the straight line, एक लाइन दी हुई है, अपॉन टू स्ट्रेट लाइंस, दो लाइनें और दी हैं, आर इक्वल टू ईच अदर। तो हमको बस इसमें डिस्टेंस प्रूव करना है, बराबर है डिस्टेंस। तो हो ये रहा है, पहले सिनेरियो आपको समझा देता हूँ, फिर हमको यही मैं यही बताऊंगा आपको। इसमें सिनेरियो कुछ इस तरीके का है कि एनी पॉइंट, एक स्ट्रेट लाइन है, जो स्ट्रेट लाइन आपको दी है two x plus eleven y minus five बराबर जीरो, ये लाइन है अपॉन टू स्ट्रेट लाइन। अब ये स्ट्रेट लाइन मुझे पता नहीं है, तो ये इधर ऐसे भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, मैं एक अंदाजे से बता रहा हूँ। तो यहाँ से एक हमने एक स्ट्रेट एक परपेंडिकुलर किया, एक परपेंडिकुलर किया। आपको ये बताना है ये डी वन और डी टू अगर ये डिस्टेंस है तो ये बराबर है, यानी दो स्ट्रेट लाइन पे अगर ये एक ही ये form from any point on the straight line, किसी पॉइंट से हमने मान लीजिए ये आपका एक्स और वन वाई वन मान लीजिए, यहाँ से हमने इस पे परपेंडिकुलर डाला, ये ये लाइन कौन सी हो गई twenty four x plus seven y बराबर ट्वेंटी, और ये लाइन हो गई four x minus three y minus two बराबर जीरो। अब हम क्या करते हैं, ऐसा करते हैं, इसको इस एक्स वन वाई वन को, क्योंकि एक्स वन वाई वन ना बड़ा बड़ा कंफ्यूज करता है जहां सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट होते हैं, तो हम इसको ए और बी मान लेते हैं। तो पहली चीज ये है कि ए और बी तो इसी लाइन में लाई कर रहे हैं, तो पहली इक्वेशन बन जाएगी two a plus eleven b minus five, इसकी जगह ए रख दिया, इसकी जगह बी रख दिया, तो ये क्लियर हो गया। ए और बी क्योंकि इसी लाइन में है तो इसको सेटिस्फाई करेगा two a plus eleven b minus five plus zero, यानी यहां से हम निकालेंगे b equal to five minus two a by eleven. फिर से बताता हूँ हमने क्या किया, क्योंकि ए और बी हमने जो लिया एक्स वन वाई वन की जगह वो इसमें लाई कर रहा है two x plus eleven y minus five में, तो हमने इसमें रख दिया ए और बी, तो two a plus eleven b minus five आ गया। यहाँ से हमने क्या किया, बी बी निकाला। कैसे निकालेंगे, यहाँ फाइव ले जाइए, यहाँ टू ए ले जाइए, तो फाइव माइनस टू ए और इलेवन को नीचे ले जाइए, तो बी बराबर five minus two a by eleven हो गया। अब हमने कहा कि एक डी वन परपेंडिकुलर, एक डी टू परपेंडिकुलर है, इस पे है, इस पे है, ये two twenty four x plus seven y minus twenty लिखेंगे इसको, twenty four x plus seven y minus twenty बराबर जीरो। तो इस पे अगर हम ए बी से परपेंडिकुलर डालेंगे तो क्या होगा, twenty four a plus seven y minus twenty by under root twenty four square plus seven square, ये परपेंडिकुलर डी वन हो जाएगा। डी टू के लिए क्या करेंगे, four a minus three b minus two और डिवाइडेड बाय अंडर रूट ये four square plus three square आएगा, वही काम हमने किया है यहाँ पे।
हमने क्या किया, twenty four a plus seven b minus twenty by under root twenty four square plus seven square. अब यहाँ पर इस जगह पे आके हम यहाँ बी जो हमने five minus two a by eleven निकाला था वो यहाँ रख देंगे। तो आप इसे देखेंगे ये डी वन आएगा fifty a minus thirty seven by fifty five. यही काम हम इसके साथ करेंगे जो मैंने यहाँ बताई, बताई आपको, four a minus three by four a minus three b minus two by under root four square plus three square. तो यहाँ पर तो फाइव बन जाएगा क्योंकि थ्री थ्री नाइन होता है, फोर फोर सिक्सटीन होता है, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का फाइव आ जाएगा। यहाँ पर भी हम यही काम करेंगे, बी की जगह five minus two a by eleven रखेंगे। जब ये रख देंगे तो आप देखेंगे ये इसको रिजॉल्व करेंगे तो ये भी five a minus thirty seven by fifty five, ये भी sorry fifty a minus thirty seven by fifty five, तो डी वन बराबर डी टू, डी टू आ गया आपका। ये है आपकी सवाल संख्या पांच। तो सवाल संख्या पांच में find the distance of a point of intersection of the lines, एक लाइन दी हुई है, दो लाइन दी है, फ्रॉम द लाइन तीसरी लाइन। तो आपको करना क्या है, सिनेरियो बता रहा हूं आपको कि दो लाइनें हैं, एक लाइन दो लाइन, ये दोनों इंटरसेक्ट करिए। कौन कौन सी लाइन है, एक है two x plus three y equals twenty one, ये पहली लाइन हो गई, और three x minus four y plus eleven ये आपकी दूसरी लाइन हो गई। तो ये मैं इसको एल वन कह देता हूँ, इसको एल वन टू कह देता हूँ, एल टू कह देता हूँ। ये आपकी एल वन लाइन हो गई, ये आपको L T two line, L two line हो गई। अब ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, इसका डिस्टेंस हमें निकालना है किसी एक लाइन से, जिस जो दिया हुआ है ये वाली eight x plus six y plus five, तो इसको एल थ्री मान लेते हैं। तो इस लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालेंगे, आपके पास ये लीनियर इक्वेशन है टू वेरिएबल में, इसको निकाल लेंगे, या फिर आप कोई भी मेथड जो आप यहाँ पर हमने दिया हुआ है जो आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है उससे निकालेंगे। ये मैं मानता हूं कि आप ये निकाल लेंगे। ओके, एक्स और वाई आप यहाँ से निकाल लेंगे। ये आपका पॉइंट आता है थ्री और फाइव। अब थ्री और फाइव का आपको इसके साथ डिस्टेंस निकालना है। तो जिसमें जैसे मैंने आपको बताया था, ये अगर एल थ्री हमारे पास eight x plus six y plus five बराबर जीरो है, तो हम क्या करते हैं, एक्स की जगह थ्री रखेंगे तो eight into three plus six, y की जगह फाइव रखते हैं प्लस फाइव, और डिवाइड करते हैं इसको, इसका कोएफिशिएंट और इसका कोएफिशिएंट स्क्वायर निकाल के, eight square plus six square, तो इसको निकालेंगे तो आपका फिफ्टी नाइन बाई टेन आ जाएगा। मॉड ध्यान रखिएगा, वैसे इसमें नेगेटिव साइन नहीं आएगा, बट मॉड ध्यान रखिएगा। सवाल संख्या है ये छह, तो इसमें find the length of the perpendicular from the point four minus seven to the line joining the origin and the point of intersection of the line lines this and this. तो इसमें सिनेरियो कुछ इस तरीके से है कि दो लाइनें दी हुई हैं, इनका एक इंटरसेक्शन पॉइंट होगा और फिर एक लाइन होगी जो ज्वाइन करेगी ओरिजिन और इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को। अब आपको एक पॉइंट से जो फोर और माइनस सेवन दिया है वहां से इसका डिस्टेंस निकालना है। कहने का मतलब एक लाइन ये एल वन है, ये एल टू है, ये दो लाइनें हैं, ये आपस में इंटरसेक्ट कर रही है, ये इंटरसेक्शन पॉइंट हो गया। अब जब ये मान लीजिए ओरिजिन है हमारा जीरो जीरो, इन दोनों को ज्वाइन करके जो लाइन आएगी उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है फोर और माइनस सेवन का। तो सबसे पहले हमको ये L1 और L2 का हमको इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा। अब जैसे मैंने आपको पहले बताया इंटरसेक्शन आप निकाल लेंगे, मैं पूरे मुझे पूरा यकीन है क्योंकि हम ये सैकड़ों बार ये सवाल कर चुके हैं।
तो यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लेके पॉइंट निकालेंगे। हमारे पास एक पॉइंट आया, दूसरा पॉइंट आया। अब आपके पास जब ये पॉइंट आ गया, जैसे ये वाला पॉइंट है आपका minus thirty five by twenty three और ये पॉइंट है आपका eighty four by twenty three, ये दो पॉइंट हो गए। अब आपको लाइन की इक्वेशन पता है, y minus y one equals y two minus y one by x two minus x one और multiplication by x minus x one. तो इसमें क्या करते हैं, हम इसको एक्स वन वाई वन मान लेते हैं और इसको एक्स टू वाई टू मान लेते हैं। एक इक्वेशन मैंने आपको अभी लिख के बताई थी, तो यहीं पे उसको डायरेक्ट लिख देता हूँ, मतलब final y minus y one, x minus x one, y two minus y one और x two minus x one. ये आपकी इक्वेशन आ गई। अब ओरिजिन से जब भी होता है तो ध्यान रखिएगा कि ये y equals to m x आ रहा है, ये आपका आ गया। अब इसको रिजॉल्व कर लेंगे ना, ये सेवन से दोनों जा रहे हैं, सात सेवन इंटू ट्वेल्व और सेवन फाइव थर्टी फाइव, तो y equals minus twelve by five x. तो इसको अभी हम यहाँ ऐसे नहीं रखेंगे, इसको हम प्रॉपर फॉर्म में लिखेंगे। हमको लिखना है इसको a x plus b y plus c equals zero form में। तो यहाँ पर जब ये इक्वेशन बनेगी twelve x plus five y plus c में जीरो रखेंगे, ये है। अब हमको डिस्टेंस निकालनी है फोर और माइनस सेवन से, तो ट्वेल्व एक्स की जगह फोर रखेंगे, फाइव इंटू वाई की जगह माइनस सेवन रखेंगे, जीरो तो खैर जीरो है ही, और डिवाइडेड बाय अंडर रूट क्या होगा, ये बारह का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर प्लस हो गया पांच का स्क्वायर। इसको निकालेंगे तो आपका तेरह बाई तेरह यानी कि एक आ जाएगा, मतलब यूनिटी आएगा इसका डिस्टेंस। ये क्वेश्चन नंबर आपका है सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया है What are the points on x-axis whose perpendicular distance from the straight line x by a plus y by b equals 1 is a? तो पहली चीज तो यह है, what are the point on x axis. X axis पे जो भी पॉइंट होता है उसमें हमेशा y जीरो होता है। तो हमें पता नहीं क्या पॉइंट है, लेकिन हमें यह पता है कि y जीरो है, तो हम इसको t मान लेते हैं, x को t मान लेते हैं, y हमें नहीं पता। और y हमें पता है, x नहीं पता। Y हमें एग्जैक्टली पता है क्योंकि x एक्सिस है, x एक्सिस में y जीरो होता है। अब हमको निकालना है इसका distance. It is given that the perpendicular distance of from this line is a. तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए हम इसको किस फॉर्म में लिखेंगे, ये x बाय ए है प्लस ये हो गया वन बाय बी वाई, वन को यहां लेंगे, माइनस वन बराबर जीरो। तो ये a x plus b y plus c equal zero form में बन गया। तो अब डिस्टेंस निकालना है, डिस्टेंस हमको, डिस्टेंस जो है वो ए दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, मैंने जैसे आपको बताया था x की जगह हम t रखेंगे, तो t बाय ए प्लस, अब यहाँ कुछ रखने की जरूरत नहीं है वैसे क्योंकि b हमारा जीरो है ही, वो मतलब ये y जीरो है, माइनस वन बराबर अंडर रूट पे आएगा क्या, इसका कोएफिशिएंट है वन बाय ए स्क्वायर, इसका क्वेश्चन है वन बाय कोएफिशिएंट है वन बाय बी स्क्वायर। अब ये बराबर है आपके किसके, ए से, ठीक है। तो ये जीरो हो गया, इसको तो हटा दीजिए, आपका ऊपर आया टी बाय ए T by A minus one और ये हो गया आपका अंडर रूट। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको पहले इसको यहाँ ले जाते हैं और स्क्वायर करते हैं। नीचे हम इसको ए यहाँ नहीं, ए नीचे ला रहा हूँ और इसको हम ऊपर ले जा रहे हैं, one by A square plus one by B square. अब ये बनेगा आपका, पहले मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, t minus A by A, तो ये बन जाएगा, नीचे ए है ही ए स्क्वायर, तो t minus A by A square. अब इसका स्क्वायर करेंगे और इसका भी स्क्वायर करेंगे, one by A square plus one by B square. तो यहाँ क्या बनता है, t minus A square t square one by A square को वन बाय ए की पावर फोर कर देता हूँ। अभी इसको ये रिजॉल्व हो जाएगा। अभी A square plus B square, A square plus B square और minus two A T equals one by A square plus one by B square. चाहे तो आप ए ए की पावर फोर को यहां भी कर सकते थे, चाहे इधर भी कर सकते थे, लेकिन हमको इसको बनाना है एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन टी स्क्वायर और टी के फॉर्म में, टी स्क्वायर और टी के फॉर्म में। ध्यान रहेगा, टी स्क्वायर टी के फॉर्म में ये वैसे भी बन चुकी है, टी स्क्वायर और टी के फॉर्म में ये वैसे बन चुकी है। तो हम क्या करेंगे, इसको बेहतरीन ये है कि ए की पावर फोर यहां कर ही दें, तो बन गया ये टी स्क्वायर और plus A square minus two A T, और ये हो जाएगा ए की पावर टू और प्लस ये ए की पावर फोर और बी स्क्वायर। अभी ये बी स्क्वायर भी कुछ गड़बड़ कर रहा है क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है, सबको बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, B square T square plus B square A square minus two A और बी स्क्वायर टी, और अब बन गया आपका A square A square B square plus A की पावर फोर। ये ए स्क्वायर बी स्क्वायर हटा दीजिए, तो क्या बना final, B square T square, यहाँ पर माइनस टू ए, ये है A square A B square minus two A B square T, और ये ए की पावर फोर यहाँ ले आइए, तो ये इक्वेशन बन गई। टोटल यहाँ देख रहे हैं आप, सेम इक्वेशन बनी है। अब इसको आप सीधा श्रीधराचार्य से फॉर्मूला से सॉल्व कर दीजिए। तो हम क्या करेंगे, इसको हम मानेंगे जैसे मैंने अभी आपको बताया था, B square T square minus two A B square T minus A की पावर फोर बराबर जीरो। तो माइनस बी जो टी होगा यानी एक्स होगा वो होगा माइनस बी, तो minus of minus two A B square, ये हमारा एक्स स्क्वायर है, ये एक्स है, इस हिसाब से लेंगे minus B plus minus under root B square minus four A C, यानी ये, तो B square minus four A C यानी कि minus B square minus two A B square B square minus four into A, A है बी स्क्वायर इंटू ये माइनस ए की पावर फोर, Minus b plus minus under root b square minus four a c by two a by two minus b plus minus under root b square minus four a c by two a. तो two a two b square हो गया, यहाँ पर ए तो ये है। अब इसको देखते हैं, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो टू ए बी स्क्वायर हो गया प्लस माइनस, और क्योंकि अंदर का जरा कर लें, ये हो गया फोर फोर और ए बी स्क्वायर था तो इसका स्क्वायर है बी स्क्वायर, तो फोर ए स्क्वायर बी की पावर फोर हो गया, ये हो गया minus four into a c b square into a की पावर फोर, ये हो गया आपका प्लस माइनस माइनस प्लस हो गया, तो बी स्क्वायर ए की पावर फोर और ए स्क्वायर बी की पावर फोर। अब हम क्या कर रहे हैं, ये जो ए स्क्वायर बी, इसको देखिए ध्यान से, ये इसमें हम चार बाहर ले रहे हैं और ले रहे हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो क्या बनेगा यहाँ पर अंदर ए स्क्वायर बी स्क्वायर ले लिया तो बी की पावर टू बना अंदर, और यहां बना क्योंकि four four a square b square ले लिया तो यहाँ ए की पावर ए की ए स्क्वायर बच गया। तो four a square b square में अंडर रूट में अगर आप लेना चाहें वैसे तो आपका क्या बनेगा, नीचे आपका नीचे आपका ये चल ही रहा है, क्या चल रहा है ये टू टू बी स्क्वायर, ठीक है। पहले इस, इसको इसकी जगह मैं ये रख रहा हूं और मैं इसको कह रहा हूं ये अंडर रूट हम लेंगे, तो ये बना two a b under root a square plus b square, यहां आया two a b square plus minus, इससे हमने टू ए बी बाहर निकाला, अंडर रूट में है a square plus b square और नीचे हमारा है टू बी स्क्वायर। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखेंगे two a b square by two b square plus minus two a b by two b square under root a square plus b square. तो ये हो गया टू टू कैंसिल, ए इसमें two a a b square है तो b square b square cancel हुआ, टू ए बन गया, टू ये ए ही बना बस, ठीक। तो ये ए हो गया प्लस माइनस, अब इससे बी से बी काट दीजिए, टू से कुछ काट दीजिए तो ए बाई बी हो गया, और यहाँ हो गया under root a square plus b square. अब ए बाई बी दोनों से बाहर ले लीजिए, ए बाई बी हम दोनों से बाहर ले लेंगे। यहाँ पर हम क्या लेके आए थे, यहाँ पर टू ए बी स्क्वायर से बी स्क्वायर बी स्क्वायर केवल ए आया था, तो अगर हम ए बाई बी बाहर लेते हैं तो हमको बी बाई ए से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पर केवल बी बचेगा। हम ए बाई बी बाहर ले रहे हैं तो ए बाई बी बाहर लेंगे, यहाँ केवल आपका बी आएगा plus minus a by b बाहर ले लिया तो under root a square plus b square, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अब आपको बताऊं कि ये पॉइंट आया है टी, तो एक होगा a by b b plus under root a square plus b square ये वाला, और दूसरा आएगा नेगेटिव, नेगेटिव लेंगे तो एक बार पॉजिटिव लेंगे तो वो ये पॉजिटिव वाला ये आ गया, b plus under root a square plus b square ये बताया, और नेगेटिव लेंगे तो ये वाला आ जाएगा a by b b minus under root a square plus b square, और खैर ये तो जीरो जीरो है ही, तो ये दो पॉइंट्स आएंगे इसमें, ध्यान रहेगा।
अब ये सवाल संख्या है आठ और इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि NCERT का सवाल है। क्वेश्चन पढ़ देता हूं मैं। Show that the product of perpendiculars on the line x by a cos theta plus y by b sin theta equals 1 from the points। दो पॉइंट दिए हैं, एक प्लस पॉइंट है एक माइनस पॉइंट है, मैं भी लिख के दिखाऊंगा आपको। इज बी स्क्वायर। कहने का मतलब यहाँ पर एक पॉइंट है आपका और वो एक पॉइंट दिया है आपको plus under root a square minus b square और कॉमा जीरो, और दूसरा यहाँ पॉइंट दिया हुआ है, मान लीजिए यहाँ, मान लीजिए चलिए ये हो गया negative under root a square minus b square comma zero, और एक लाइन दी हुई है जो लाइन की इक्वेशन ये वाली है। तो ये परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर अगर हमने ड्रॉप किया यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इस लाइन पे, ये लाइन L1 मान लीजिए, ये L1 है हमारी, तो ये D1 अगर है, ये D2 है, तो आपको D1 D2 equals b square दिखाना है। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम इसका परपेंडिकुलर कैसे करते हैं, क्या निकालते हैं। तो यहाँ हमारे पास होता है, पहले इस इक्वेशन को बहुत ध्यान से देखिएगा मैं इसको कैसे लिख रहा हूँ। इसको लिख रहा हूँ मैं cos theta by a x plus sine theta by b y minus one equal zero. तो ये a x plus b y minus plus c equal zero हो गया। अब हम क्या करते हैं, a x plus b b y plus c equal zero में हम ए एक्स लेते हैं, लेकिन एक्स एक्स वन लेते हैं, यानी कि यहाँ पर ये लेंगे। तो एक्स की जगह हम ये रखेंगे डी वन निकालने के लिए। तो डी वन क्या हो जाएगा इसमें, ये हो जाएगा एक्स की जगह मैं ये रखूंगा, तो cos theta by a, x की जगह ये रख रहा हूँ, a square minus b square, और अब ये y का टर्म मैं नहीं लिख रहा हूँ क्यों, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी जीरो है। अगर मैं लिखूंगा अभी तो ये जीरो हो जाएगा, y जीरो रखेंगे तो ये टर्म जीरो हो जाएगा, केवल माइनस वन रखेंगे यहाँ पे, डिवाइडेड बाय अंडर रूट। अब देखिए x का कोएफिशिएंट क्या है, cos थीटा बाय ए, तो मैं इसको cos square by a square कर देता हूँ, या साइन थीटा बाय ए, तो sine square by a square कर देता हूँ। तो पहले मैं न्यूमरेटर लेता हूँ और उसके बाद डिनोमिनेटर लूंगा। न्यूमरेटर में क्या होगा, cos थीटा बाय ए, तो इसको हम ऊपर ले रहा हूँ क्या अभी, तो जगह cos theta under root a square minus b square और माइनस ए बाय ए, और नीचे क्या आएगा, ये हो जाएगा, ये बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर सी स्क्वायर मतलब b square cos square theta plus a square sine square theta और अंडर रूट बाय नीचे आएगा a square b square under root में, तो मैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर जो है इसको मैं ए बी करके बाहर निकाल ले रहा हूँ। इसका मतलब नीचे आपका ए स्क्वायर बी स्क्वायर आना है, अंडर रूट में है तो मैं इसको हटा के यहाँ पर वन बाय ए बी लिख देता हूँ। अब वन बाय ए यहाँ दिख रहा है आपको, वन बाय ए बी यहाँ दिख रहा है, तो ए तो पहले हटा दीजिए, ये बी ऊपर चला जाएगा तो बी ऊपर आएगा। यहाँ क्या बना आपका cos theta under root a square minus b square और यहाँ पर प्लस माइनस ए।
ये आपका डी वन चल रहा है अभी, और नीचे आएगा आपका ये होगा b a square sine square theta plus b square cos square theta under root में। बस इसको ध्यान रखिएगा। अब अगली बार हम इसमें बस नेगेटिव रखेंगे, ये b जो है ना, ये b, ये दोनों कैंसिल होने वाले हैं, जब मैं इनको मल्टीप्लाई करूंगा दोनों कैंसिल होंगे, और साथ में आप देखिएगा कि केवल b और b बचेगा और b स्क्वायर बन जाएगा, ऐसा बनेगा। यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि मैं अब यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर ये रखा था under root a square plus b square, अब यहाँ माइनस रख रहा हूँ इसी इक्वेशन में। यहाँ पर x की जगह minus under root a square minus b square रखा जाएगा, y की जगह हम कुछ नहीं रखेंगे, तो क्या बनता है देखिए माइनस आ गया है यहाँ पर, ये डी टू है, minus under root a square minus b square by a cos theta minus one. इसी तरीके से करेंगे, under root a square minus b square cos theta यहाँ यहाँ माइनस हो जाएगा, नीचे ए आएगा, यहाँ पर b square cos square theta, यहाँ a square sine square theta, नीचे ए स्क्वायर बी स्क्वायर आएगा, अंडर रूट से ए बी बाहर चला जाएगा, ए और ए कैंसिल हो जाएंगे, बी ऊपर चला जाएगा। ये तो खैर सीख गए आप। अंदर देखिएगा, अंदर में क्या है कि ये माइनस में है और ये under root a square minus b square cos square theta plus a. यहाँ पर अंडर रूट हम इसको कैसे लिखें, क्योंकि हमारे पास ये टर्म भी है, ये वाला टर्म भी है और ये वाला टर्म भी है, लेकिन यहाँ पर जो टर्म आ रहा है under root a square minus b square cos theta minus a, ये वाला, और यहाँ क्या बन रहा है b a square minus b square cos square theta minus a है, यहाँ प्लस ए। इसको ध्यान रखिएगा, माइनस और ए प्लस है, नीचे क्या है आप दोनों सेम है, नीचे सेम है। तो पहले मैं आपको मैं बता देता हूं कि इसमें ऊपर क्या होने वाला है। ऊपर ये होने वाला है, ये है पूरा ए और ये है पूरा बी, ये है पूरा ए और यह है पूरा बी, तो या कहें ये एक्स है, ये वाई है, ये एक्स है, ये वाई है, तो x minus y x plus y, x minus y x plus y, ये क्या बनेगा x square minus y square, यानी पहले का स्क्वायर ए अंडर रूट, इस पूरे का स्क्वायर कर रहा हूं मैं, under root a square minus b square और कॉस थीटा, इसका whole square minus a square, तो ये बार क्या बनेगा a square minus b square, तो खैर अंडर रूट हट जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा ये, कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस ए स्क्वायर, तो ये क्या बनेगा a square cos square theta minus b square cos square theta minus a square. अब इन दोनों इन दोनों को देखिएगा, मैं ए स्क्वायर बाहर ले रहा हूं इसे, cos square theta minus one क्या हो जाएगा, cos square theta minus one, क्योंकि sine square theta plus cos square theta होता है वन, तो अगर हम cos square theta minus one करेंगे तो माइनस साइन स्क्वायर थीटा आएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर आपका माइनस ए स्क्वायर है ही, ठीक, ये क्लियर हो गया। अब आप देखिए a square sine square theta minus a square आया है, नीचे आइए आप, ये यहाँ पर भी इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए, यहाँ तक हम आ चुके हैं, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि हमारा हमें क्या मिलने वाला है। इसको हमने a square sine square theta लिखा और a square cos square theta b square cos square theta, तो यहाँ पर बी ए स्क्वायर हमने लिखा a square cos square theta b square cos square theta, तो यहाँ b b square cos square theta रह गया ये।
ये हो गया। अब इसमें हमने क्या किया था, ए स्क्वायर कॉमन लिया था, ए स्क्वायर हमने जब कॉमन लिया था तो cos square theta minus a square हो गया था sine square theta minus b square है, b square cos square theta minus b square cos square theta. Okay, तो यहाँ क्या बन गया, ए स्क्वायर, इसकी जगह मैंने कहा साइन स्क्वायर थीटा और माइनस बनेगा क्योंकि यहाँ पर माइनस आ रहा है, तो minus a sine square theta और यहाँ पर minus b cos square theta, ये ध्यान रहेगा, ये माइनस ये माइनस। नीचे देखिए, नीचे आपका है अंडर रूट, थोड़ा छोटा लिखना पड़ेगा, under root a square sine square और plus b square cos square, और यहाँ पर भी यही है, नीचे दोनों बराबर है, तो जब नीचे मल्टीप्लाई होगा तो ये रूट हट जाएगा, तो a square sine square plus b square cos square. और आप यहाँ देखिए, ये भी a square sine square b square cos square है, लेकिन नेगेटिव दोनों में है, यहाँ दोनों में नेगेटिव है, तो आप क्या करेंगे, माइनस बाहर ले लीजिए, माइनस बाहर ले लीजिए क्योंकि मॉड है, माइनस से फर्क नहीं पड़ता, दोनों मल्टीप्लाई कर चुके हैं। तो यहाँ ऊपर a square sine square theta, और क्योंकि यहाँ पर इसके साथ बी था और इसके साथ भी बी था, तो ये बी और बी बी स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर वाला a square sine square theta plus b square cos square theta ये नीचे वाले से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ऐसे हो गए। बस एक चीज यहाँ पर थोड़ी रह गई थी, उसको ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर a square minus b square को जब कॉस स्क्वायर थीटा मल्टीप्लाई करेंगे तो a square cos square theta b square cos square theta minus a square, a square cos square theta जब करेंगे, a square cos square theta तो ए और ये a square cos square theta और माइनस ए स्क्वायर को मिलाएंगे तो साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा, minus b cos square theta ऐसे रहेगा, ये माइनस में आएगा, cos square theta minus one minus में आएगा, फिर माइनस माइनस हम बाहर ले लेंगे और माइनस माइनस मतलब प्लस कर देंगे, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, केवल बी स्क्वायर बी स्क्वायर बचेगा जो यहाँ और यहाँ से आया। अगला जो क्वेश्चन है वो question number nine, find the perpendicular distance from the origin to the perpendicular from the point one two upon the straight line x minus root three y plus four equal zero. तो सवाल यह है कि पहले आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है ओरिजिन से, मान लीजिए ओरिजिन यहाँ है, यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है from the origin of the perpendicular, of the perpendicular from the point one two upon the straight line. यानी हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन है, एक स्ट्रेट लाइन है और मान लीजिए ये स्ट्रेट लाइन है हमारी, ये स्ट्रेट लाइन हमको दी है x minus root three y plus four बराबर जीरो। अब ये जो स्ट्रेट लाइन है perpendicular from the point one two, यहां से हमने मान लीजिए वन कॉमा टू है, यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप की इसमें, ये परपेंडिकुलर ड्रॉप की वन टू से। अब find the perpendicular distance from the origin to the perpendicular, मतलब यहाँ ओरिजिन से इसके, मान लीजिए ऐसे बढ़ा दूं ये, तो ओरिजिन से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपको निकालना है। तो आपको अल्टीमेटली करना क्या है, आपको अल्टीमेटली ये वाली इक्वेशन निकालनी है, इसकी इक्वेशन निकालनी है, ठीक। तो ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलर है क्योंकि हमने यहाँ वन टू से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है, ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलर है। तो एक लाइन जो दूसरे के परपेंडिकुलर होती है उसको कैसे लिखते हैं, रूट थ्री को यहाँ लेके आते हैं, वन को इधर ले आते हैं, यहाँ का साइन चेंज कर कर देते हैं और यहाँ पर हम कोई कौन कौन कोई एक कांस्टेंट लगा देते हैं। ये आ गया रूट थ्री यहाँ पर, रूट थ्री एक्स, ये जाएगा प्लस बनेगा वाई, और यहाँ पर इसकी जगह हम लैम्डा कर देंगे।
तो इस लाइन की इक्वेशन क्या हो गई जो इसके परपेंडिकुलर है, root three x plus y plus lambda equal zero. अब ये लाइन जो है ये वाली पास किससे हो रही है, वन कॉमा टू से, तो यहाँ पर वन और टू रख दीजिए। हम जब वन और टू रखेंगे रूट थ्री, यहाँ पर हमने वन रखा यहाँ टू रखा, तो क्या आएगा लैम्डा हमारा और minus root three minus two आ गया। तो इक्वेशन क्या हो गई लाइन की, root three x plus y और minus root three minus two बराबर जीरो। अब यहाँ पर आपको डालना है परपेंडिकुलर जीरो जीरो से। मैंने आपको क्या बताया था, एक्स और वाई की जगह जीरो जीरो डालेंगे तो इसको तो हट हटा ही दीजिए, केवल ये आएगा minus root three minus minus two by minus root three minus two divided by under root, ये रूट थ्री का स्क्वायर और वन का स्क्वायर, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, वन का स्क्वायर वन, ये जगह माइनस रूट थ्री, अच्छा माइनस माइनस को प्लस कर दीजिए क्योंकि ये तो मॉड ही हो जाएगा, प्लस कर दीजिए रूट थ्री प्लस टू, नीचे आपका फोर है, अंडर रूट फोर टू हो जाएगा, root three plus two by two, ये इसकी इसका आंसर आ जाएगा। अब ये सवाल है आपका question number ten, question number ten है ये। इसमें ये दिया हुआ है, पहले तो ये बता दूं कि ये NCERT का सवाल है। इसमें है find the distance of the point one two from the straight line with slope five and passing through the point of intersection one x plus two y equals five and x minus three y equals seven. तो ये दोनों लाइनें हमें हमें दी हुई है, दो लाइन का हमारा इंटरसेक्शन है, ये L1 मान लीजिए या L2 मान लीजिए, तो ये L1 और L2 का इंटरसेक्शन पॉइंट है ये वाला, एक तो ये हो गया। Find the distance of the point one two from the straight line with slope five and passing through the point of intersection. तो एक लाइन इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रही है, इसकी स्लोप दी हुई है फाइव, मतलब इसका m दिया हुआ है फाइव, और स्ट्रेट लाइन और इस इंटरसेक्शन से पास हो रही है। तो पहले तो आप ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लेंगे, ये मैं ये हम कई बार कर चुके हैं, तो इंटरसेक्शन पॉइंट इन दोनों का निकालना है आपको एल वन एल टू का। तो मैं डायरेक्ट इसको मान लेता हूं कि आप इसको कर लेंगे, चाहे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से लें या लीनियर मेथड से। हमें ये पॉइंट आ गया, हमें ये पॉइंट मान लीजिए हमारे एक्स वन वाई वन हो गया, ये पॉइंट आ गया। तो एक लाइन जो एक्स वन वाई वन से पास हो रही है, एक्स वाई से पास हो रही है, जिसका स्लोप एम है, वो निकाल लेंगे, y minus y one equals m x minus x one, ऐसे कर लेंगे। तो y माइनस वाई वन, इस वाई वन की जगह आप रखेंगे minus two by five, x one की जगह रखेंगे आप ट्वेंटी नाइन बाई फाइव, तो ये आपकी लाइन की इक्वेशन बन गई। इसको आप a x plus b y plus c equal zero form में रखेंगे, तो a x plus b y plus c form में रख दिया हमने। अब यहां इस पे कहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप हो रही है, वन कॉमा टू, यहां से इस पे ये डिस्टेंस निकालना है आपको। तो इस लाइन की इक्वेशन आ गई। बस आपको करना क्या है, इस x की जगह रखना है वन, y की जगह रखना है टू, और फिर ये इक्वेशन लिख देनी है, और नीचे करना है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर और माइनस फाइव का स्क्वायर, ये आपका आएगा one thirty two by five under root twenty six, ये आ जाएगा।
ये सवाल संख्या है आपकी 11 और क्वेश्चन पढ़ देता हूं। What are the points on y-axis whose distance from the line x by 3 plus y by 4 equals 1 is 4 units? Is 4 units. पहली चीज दी है कि what are the points on y-axis। जहां हम y axis की बात करने लगते हैं इसका मतलब हमारे पास x जीरो हो जाता है। ऐसे सवाल हम पहले कर चुके हैं। तो x जीरो हो गया तो y हम मान लेते हैं t है। अब जीरो टू टी से इस पे परपेंडिकुलर डालेंगे। परपेंडिकुलर कैसे डालेंगे, इसको हम मानेंगे one by three x plus one by four y minus one बराबर जीरो। तो x की जगह जीरो रखेंगे, y की जगह रखेंगे t और नीचे करेंगे, नीचे डिवाइड करेंगे इसको under root one by three whole square plus one by four whole square से। तो हो गया यहाँ पर, ये तो खैर x की जगह जीरो हो जाएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा t बाई फोर, ये आप देख ही रहे हैं t by four minus one by under root one by three का होल स्क्वायर और वन बाई फोर का होल स्क्वायर। आपको करना क्या है, मैं इसको बता देता हूँ आपको कैसे करेंगे। T by four minus one by, अब ये जो t by four minus one है, मैं मान मान लेता हूँ कि आप इसको सॉल्व कर लेंगे, मैं ये दाएं हाथ पे लेता हूँ। दाएं हाथ पे इसको सॉल्व करने के बाद आएगा ट्वेंटी बाई फोर। अब मेन चीज़ ये है, अच्छा t minus four, sorry t minus four by four बराबर ये आपका, ये total t minus four by four आपका आ रहा है चार चार five four twenty, twenty by three, twenty by three और यहाँ पर फोर आप ले गए थे, twenty by three into four और फोर आप ऊपर ले गए और फोर नीचे इसके यहाँ यहाँ कैंसिल, फोर फिर फोर कैंसिल हो गया, फाइव बाई थ्री फोर, और यहाँ से आप इधर क्योंकि फोर ऑलरेडी था, और four square three square by four square, ये तो खैर आपका क्या बनेगा twenty four four sixteen three nine twenty five और twenty five by three square four square, ये अंडर रूट इस तरीके से बनेगा नीचे। तो यहाँ पर पाँच बाय तीन इंटू चार आ रहा है, इसको हम दाएं हाथ पे ले गए, इसीलिए हम हमारा पाँच बाय तीन बाय चार आ रहा है, चार ऑलरेडी था और इसका फोर हम यहाँ ले गए। तो मैं फाइनल बता दे रहा हूँ आपको कि यहाँ क्या बनने वाला है, क्योंकि यहाँ से हमारी कहानी शुरू हो रही है। ये सब आप सॉल्व कर लेंगे, मुझे पूरा यकीन है। हमारी कहानी शुरू हो रही है टी माइनस फोर यहाँ से ट्वेंटी बाई थ्री। अब ये मैंने बताया था आपको ये मॉड होता है, तो हमको दोनों लेने पड़ेंगे, यानी टी माइनस फोर बराबर ट्वेंटी बाई थ्री लेना पड़ेगा एक बार, और टी माइनस फोर बराबर एक बार माइनस ट्वेंटी बाई थ्री लेना पड़ेगा। कहने का मतलब टी इक्वल्स, अगर आप ट्वेंटी बाई थ्री को आप प्लस माइनस कर दें तो यहाँ पर plus four plus twenty plus minus twenty by three plus four, तो एक बार आपका टी क्या आएगा, जब आप प्लस लेंगे तो फोर प्लस ट्वेंटी by three, एक बार आप लिखेंगे तो four minus twenty by three, तो एक बार थर्टी टू बाई थ्री, एक बार minus eight by three, T कितना हो गया thirty by two by three minus eight by three. तो आपका पॉइंट क्या था जीरो टी, तो इसको इससे मान लीजिए जीरो टी वन और zero T zero T two ऐसे मान लीजिए। तो यहाँ एक्स की जगह जीरो, टी की जगह आप थर्टी टू बाई थ्री बना दीजिए, तो एक का ये हो गया, यहाँ पर आप जीरो लिखिए, टी टू हो गया माइनस एट बाई थ्री, तो ये आ गया आपका।
अब सवाल संख्या है आपकी बारह है। Find the perpendicular distance of the line joining the points cos theta sin cos theta sin theta and a cos theta sin theta cos theta cos phi। अच्छा, इसमें क्या है, ये दो पॉइंट दिए हुए हैं, cos theta sin theta और cos phi है, ये है main cos phi sin phi, perpendicular distance of the line joining this from the origin. ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं इस तरीके का, ठीक। अगर आप ध्यान दें तो exactly same question question number three है। मैं आपको यही बताता हूं। इसमें आप देखिएगा, ये हम इसको x1 y1 मान रहे हैं और हम इसको x2 y2 मान रहे हैं। तो लाइन की इक्वेशन क्या होगी, y minus y one, y minus y one, x minus x one और y two minus y one, x two minus x one. इसको यहां मल्टीप्लाई करिए, इसको इसको यहां मल्टीप्लाई करिए, तो यहां बनेगा cos theta cos phi minus cos cos theta into y और cos theta minus cos cos phi minus cos theta into sine theta. यहां पर आएगा आपका sine theta minus sine phi into x, ये हो गया, और sine theta minus sine phi cos theta, ये हो गया। अब आप क्या करेंगे, जो सारे को इधर ले आएंगे। क्यों ले आएंगे, क्योंकि हमारा x और y a x plus b y plus c form में चाहिए। तो x यहाँ है, चाहे तो आप इसको इधर ले आइए क्योंकि पॉजिटिव में रखना है, इस इन दोनों को यहाँ ले आइए, इन दोनों को। Sine theta sine sine phi minus sine theta, ये आपका x हो गया, x वाला x वाला टर्म, y वाला टर्म होगा cos phi minus cos theta negative में, और बाकी कांस्टेंट टर्म यहाँ लिख दीजिए। लेकिन मेन चीज ये है कि जब आप इसको देखेंगे कि sine theta cos phi minus cos theta, यहाँ पर ये वाला टर्म, और यहाँ वाला है sine phi cos theta minus sine theta cos theta. तो इसमें थोड़ा आपको इसको खोल के बता देता हूँ कि इसमें होने क्या वाला है। ये आएगा, मैं इधर इधर ही से कैंसिल कर दूंगा इसको, minus sine theta cos phi, यहाँ बनेगा plus sine theta cos sine theta cos theta, और राइट हैंड साइड में क्या बना, केवल इनको ले रहा हूं, केवल इसको ले रहा हूं और इसको ले रहा हूं। यहाँ क्या बनेगा, minus sine phi cos theta, और यहां बनेगा minus minus plus plus sine theta cos theta, right. तो इससे क्या बना, साइन ये वाला जो है ये दोनों कैंसिल हो गए, तो आपके पास क्या आएगा, साइन थीटा कॉस फाई और साइन फाई कॉस थीटा, और क्योंकि हम इसको इधर लेके आए हैं तो ये बनेगा इसके साथ प्लस में, ये जब हम इधर ले आए हैं तो ये बनेगा प्लस में, यानी कि sine theta cos phi minus sine phi cos theta, और ये फॉर्मूला होता है, ये देखिए sine theta cos phi minus sine phi cos theta. ये क्लियर हो गया कैसे आया ये, इन दोनों में से एक पॉइंट कैंसिल हो जाएगा और बाकी हम ये लेंगे।
अब हमको निकालना है परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओरिजिन से। परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओरिजिन से मतलब एक्स और वाई को तो आप जीरो कर दीजिए, तो ऊपर आएगा केवल ये वाला टर्म, ये वाला टर्म, और हम जानते हैं ये sine theta cos phi minus sine phi cos theta होता है साइन थीटा माइनस फाइव, तो ये साइन थीटा माइनस फाइव हो गया, ये वाला टर्म हो गया साइन थीटा माइनस फाइव। अब नीचे आइए, नीचे आपका क्या हुआ, इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर करेंगे तो ये वाला टर्म का स्क्वायर, ये वाला टर्म का स्क्वायर, दोनों को आपको खोलना है। और जब हम खोलेंगे देखिएगा साइन फाइव का होल स्क्वायर, इसी तरीके से साइन थीटा का whole square minus two sine phi sine theta, ये हो गया। फिर कॉस स्क्वायर थीटा, फिर यहाँ cos phi, cos square phi theta, cos square theta minus two cos phi cos theta, ये हो गया। ऊपर तो आपका साइन थीटा माइनस फाइव आ ही गया है। यहाँ देखिएगा ये साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा, ये क्या बन रहा है, साइन स्क्वायर फाइव और कॉस स्क्वायर फाइव, ये क्या बन रहे हैं वन। इसको मैं ऐसे समझाता हूँ, ये sine square phi cos square phi बन रहा है वन, ये sine square theta cos square theta बन रहा है वन, और ये बन रहा है आपका minus two, minus two sine phi cos sine phi sine theta, और ये है minus two cos phi cos theta, right. तो यहां पर आप देखेंगे, मैं इसको करता हूं minus two sine theta sine phi, तो माइनस कॉमन ले लिया तो यहाँ प्लस आ गया कॉस थीटा कॉस फाइव और कॉस थीटा। अब आप देखिए ये तो खैर टू ही हो गया, two minus two, two minus two, लेकिन ये जो टर्म है ये है आपका कॉस, ये फॉर्मूला क्या होता है cos theta minus phi, cos theta minus phi हो गया। ये क्लियर है। अब हम टू बाहर ले लेंगे इससे, क्योंकि ये अंडर रूट के अंदर चल रहा है सारा। टू बाहर लेंगे तो अंडर रूट टू बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचा one minus cos theta minus phi. ये यहाँ आप देख रहे हैं, ये जो रूट टू बाहर ले लिया, नीचे one minus cos theta theta minus five, theta minus five, sine theta minus five ऊपर है। अब वन माइनस कॉस थीटा होता है two sine square theta by two, ये क्लियर है। वन माइनस कॉस थीटा होता है two sine square theta by two. तो थीटा यहाँ पर क्या है, मतलब थीटा मतलब ये पूरा एंगल बोल रहा हूँ मैं, तो जो two sine square theta minus five by two, और अंडर रूट में है, अंडर रूट में है तो ये साइन स्क्वायर तो खैर साइन बन जाएगा, और अंडर रूट टू है तो ये टू रूट टू फिर से बाहर आ जाएगा, तो one by root two, root two और आ गया तो root two root two one one हो जाएगा। अब साइन थीटा हम नीचे sine theta minus five by two तो ले आए, लेकिन इस साइन थीटा माइनस फाइव को हम कैसे करेंगे, ध्यान रखें साइन थीटा होता है two sine theta by two cos theta by two, तो हम थीटा यहाँ पर मान रहे हैं theta minus five by two, तो ये sine theta minus five by two को लिखेंगे two sine theta minus five by two cos theta minus five by two, इन दोनों को आप कैंसिल कर दीजिए, केवल cos theta by theta minus five by two बच रहा है और रूट टू रूट टू आपका टू है यहाँ पर, और ये टू इससे कैंसिल हो जाएगा, ये टू कैंसिल हो गया तो केवल आपका क्या बचा, ये कैंसिल हो गया, केवल cos theta minus five by two बचा है, यही रिक्वायर्ड डिस्टेंस है। अब सवाल संख्या है आपकी तेरह। अच्छा, इंपॉर्टेंट बात यह है कि आगे के जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं ना वो सारे NCERT के हैं, तेरह चौदह पंद्रह। इसमें है in a triangle ABC with vertices two three four minus one C one two, find the equation of the length of the altitude from the vertex A.
ओके, तो ए ये हो गया, ये आपको दिया हुआ है टू कॉमा थ्री, फिर आपको दिया हुआ है बी, बी है आपका फोर माइनस वन और सी दिया हुआ है आपका वन कॉमा टू। तो ये परपेंडिकुलर का वो निकालना है आपको, length of the altitude from the vertex A. तो यह टू फोर से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप की, इसकी लेंथ निकालनी। तो हमको क्या करना है, ये जो लाइन है ये लाइन की इक्वेशन निकाल लेंगे, इस लाइन की इक्वेशन से परपेंडिकुलर है, तो ये लाइन की इक्वेशन कैसे निकलेगी, हम इसको मानते हैं एक्स वन वाई वन और इसको मानते हैं एक्स टू वाई टू। तो y minus y one, y two minus y one, y minus y one equals y two minus y one by x two minus x one, x minus x one. ये इक्वेशन आ गई इस लाइन की, वो हो गई x minus y minus three. अब हमको क्या करना है कि एक लाइन आ, हमको लेंथ ऑफ द ऑल्टीट्यूड निकालना है। तो हम क्या करेंगे इसमें, हम सीधा हमारे पास ये टू और थ्री पॉइंट है ऑलरेडी है, तो इसमें रख देते हैं इस सीधे में टू और plus three minus three by under root, इसका कोएफिशिएंट है वन, वन स्क्वायर, इसका कोएफिशिएंट है वन स्क्वायर, यही आ जाएगा आपका two by under root, two by under root two, तो root two root two multiply कर देते हैं ऊपर नीचे, ये आपका आ जाएगा अंडर रूट टू, ये आपका रिक्वायर्ड डिस्टेंस हो गया। ये जो ये जो एक्शन है इसको करने की आवश्यकता नहीं थी, ये डायरेक्ट क्योंकि लेंथ ही पूछा गया है। अच्छा इक्वेशन भी पूछी गई है, वो इक्वेशन भी पूछी गई है, तो इक्वेशन पूछी गई है तो हम क्या करेंगे, ये जो लाइन है हमारी आ गई है x plus y minus three बराबर जीरो। अब लाइन जो ऐसी इक्वेशन जो इसके परपेंडिकुलर होती है उसका क्या करते हैं, इसको यहाँ लाते हैं, इसको यहाँ लाते हैं और साइन चेंज कर देते हैं, तो हो जाएगा x माइनस वाई और इसको हम लैम्डा कर देते हैं, प्लस लैम्डा बराबर जीरो। ठीक, ये हो गया लैम्डा बराबर जीरो। अब इसकी इसमें हम लैम्डा निकालने के लिए क्या करेंगे, ये लाइन हमारी टू थ्री से पास हो रही है, तो इसकी जगह टू रखेंगे, इसकी जगह थ्री रखेंगे, लैम्डा आपका आ जाएगा वन, तो बन जाएगी equation x minus y plus one equal zero. तो ये इक्वेशन आ गई और परपेंडिकुलर तो खैर मैंने बता ही दिया आपको। क्वेश्चन नंबर है ये फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। अब इसमें है show that the path of moving object moving point such that its distance from two lines 3x minus 2y equals 5 and 3x plus 2y equals 5 are equal is a are equal is a straight line. तो इसमें क्या करना है, सीधा आपको डिस्टेंस बराबर करनी है, यानी कि show that the path of a moving point such that its distance from two lines, एक लाइन ऐसी है, एक लाइन ऐसी है, एक पॉइंट कुछ इस तरीके से मूव कर रहा है कि इसकी डिस्टेंस ये वाली और इसकी डिस्टेंस ये वाली बराबर है, राइट। तो आपको ये इसकी जो Show are equal is a straight line. हम इसको बताना है कि ये जो पॉइंट मूव कर रहा है ना, ये स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, ऐसे मूव कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, ये जो पॉइंट है इसको हम मान लेते हैं एच कॉमा के। बस एच कॉमा के से हम इस लाइन पे परपेंडिकुलर डालेंगे, एच कॉमा के से इस लाइन पे परपेंडिकुलर डालेंगे, दोनों को बराबर कर देंगे। तो हमारी इक्वेशन तो खैर है ही हमारे पास दोनों की दोनों, कौन सी, three x minus two y minus five का जीरो और three x plus two y minus five का जीरो। यहाँ पर थ्री एच करना क्या है, एच और के रख देना है, इसकी जगह एच, इसकी जगह के, इसकी जगह एच, इसकी जगह एच और इसकी जगह के, और बराबर कर देना है। जब हम बराबर करेंगे तो यहाँ नीचे का तो हटा ही दीजिए, और फिर उसके बाद हम यहाँ पर जब इसको इक्वेट करेंगे तो प्लस माइनस करेंगे। मैं बता दूं आपको, इसमें कुछ स्पेशल बात नहीं है। हमने क्या किया कि जब ये तो खैर कैंसिल ही हो जाएगा, यहाँ जब इक्वेट करेंगे तो three h minus two k minus five, जब ये मॉड में लिया तो इसको जब बराबर करेंगे तो प्लस माइनस लेंगे, एक बार इसको प्लस लीजिए ये वाला, एक बार आप माइनस लेंगे ये वाला, तो एक बार आपका के जो है जीरो आएगा, एक बार थ्री एच बाय फाइव, यानी कि आपको के और एच की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। और के और एच जो वैल्यू आपकी मिल रही है, के और एच और एच आपका क्या हुआ, के तो जीरो हो गया, ये है थ्री एच इक्वल फाइव, और एच क्या है, और के बराबर जीरो, तो एक्स बराबर ये के जो है एच और के, इसमें ये एक्स है पॉइंट है, ये वाई पॉइंट है, के बराबर जीरो मतलब वाई बराबर जीरो, ये भी स्ट्रेट लाइन है, और three h equals five by three यानी कि एच होता है आपका एक्स, एक्स हो गया फाइव बाई थ्री। तो अगर मैं ऐसे बनाऊं, वाई बराबर जीरो मतलब एक्स एक्सिस, और एक्स बराबर फाइव बाई थ्री, मान लीजिए एक्स बराबर फाइव बाई थ्री है ये यहाँ, ये भी स्ट्रेट लाइन हो गई, तो दोनों ही स्ट्रेट लाइन है। तो इसमें बस बस एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब डिस्टेंस इक्वल करेंगे तो यहाँ प्लस माइनस दोनों लेना है, बस यही है। एक बार प्लस से निकालेंगे, एक बार वाई से निकालेंगे, एच और के को बाद में तब्दील कर देंगे एक्स और वाई से। ये सवाल संख्या है आपकी पंद्रह, ये भी NCERT का सवाल है, लिख ही देता हूँ। इसमें दिया है the sum of the perpendicular distances of a variable point x y from the lines this and this is always ten, show that P must move on a line, P must move on a line. तो हो ये रहा है, इसमें सिनेरियो बताता हूँ आपको। तो sum of the perpendicular distance of a variable point, हमारा एक पॉइंट है P, ये x comma y है। If the sum of the perpendicular distance of a variable point this from the lines, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, ये डिस्टेंस ले लीजिए, ये डिस्टेंस ले लीजिए, एक लाइन हमारी जो दी हुई है वो x plus y minus five को जीरो है, ये वाली, इसको एल वन बोल देता हूँ, ये वाली दूसरी लाइन है हमारी एल टू, इसको एल टू बोल देता हूँ। तो जो एल वन और एल टू से जो डिस्टेंस है इसका, इसमें डी वन plus d two ये बराबर टेन है, ये आपको करना है। तो इसमें क्या करेंगे हम, बस ये एक्स और वाई है, कुछ करना नहीं है आपको। ये इसका डिस्टेंस एक्स वाई का इससे क्या होगा, x plus five y minus five by under root, इसका कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट का स्क्वायर अंडर रूट, ये हो गया, ये डी वन हो गया। ये three x minus two y plus seven यानी कि three into x minus two y plus seven divided by under root three square plus two square, इन दोनों को ऐड करेंगे d one plus d two बराबर टेन। तो जो यहाँ पर नीचे आता है वो तो आप लिखेंगे, और दोनों साइड को आप मल्टीप्लाई कर देंगे रूट ट्वेंटी सिक्स से, क्यों, या ये कहें root two into root thirteen से, क्योंकि हमको दोनों साइड ये एलिमिनेट चाहिए। जब एलिमिनेट करेंगे और इसको बराबर करेंगे तो आप देखेंगे जब इसको एलिमिनेट कर देंगे और बराबर root two into root thirteen से रूट थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, रूट ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये तो कैंसिल हो जाएंगे दोनों। यहाँ पर रूट थर्टीन रूट ट्वेंटी सिक्स, ये तो रूट टू इसको रूट थर्टीन से रूट टू थर्टीन से काटेगा, थर्टीन ऊपर आ जाएगा, और रूट थर्टीन इसको टू से काटेगा तो यहाँ पर टू आ जाएगा। और फिर इसको हम x को कंबाइन करेंगे, y को कंबाइन करेंगे, कांस्टेंट टर्म को कंबाइन करेंगे, तो ये a x a x plus b y plus c equals form में आ जाएगी, और ये लाइन आपकी स्ट्रेट लाइन है। इसमें इसमें कुछ करना नहीं है, बस ये जो आपको दिख रहा है ये थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी के लिए, अदरवाइज कुछ है नहीं इसमें। तो ये बात हुई एक्सरसाइज 23.15 की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।